Hello students, इस log के lecture में हम लोग ये topics कवर करने वाले हैं पहला increasing function की definition, ठीक है? फिर decreasing function की definition, graph of exponential function जिसमें हम a ratio to power x का graph सिखेंगे कि a greater than 1 होता है तो कैसा graph होता है और a अगर 0 से 1 के बीच में रहता है तो a ratio to power x का graph कैसा होता है? फिर log function का graph, y is equal to log x with base a, ठीक है? conditions और नहीं आएंगे उसमें भी, फिर हम कुछ problems cover up करेंगे जिसमें exponential equations, log equations, exponentials, inequality और log inequalities कवर होंगे ठीक है? तो बहुत important lecture है, चलो, start करते है सबसे पहले increasing function, अच्छा, अब increasing function की का definition है? मान लो आपके पास कोई एक graph है, जो ऐसे बना हुआ है, ठीक है? तो इसमें क्या हो रहा है, कि जैसे हम x को बढ़ा रहे हैं x कहां पर बढ़ता है, right-hand side में ठीक है? right-hand side कोई देखना है आपको, आपको हमेशा इस direction से आपको देखना है, मान लो यहाँ पर आप observer है और इस direction से आप इस को देख रहे हो ठीक है तो क्या है कि यहां पर value क्या होती है जैसे x की value 1, 2, 3 x की value बढ़ती है पता है आप लोग को यहां पर minus 1, minus 2, minus 3 तो हम हमेशा कौन सी direction में देख रहे हैं इस graph को rightward direction में similarly अगर आप y की value इसको देखोगे तो upward direction में y की value बढ़ती है minus 1, minus 2, minus 3 and so on तो हो कह रहा है कि जैसे जैसे x हमारा बढ़ रहा है हमारे y की value भी क्या हो रही है बढ़ रही है देख पारे हो आप लोग देखो इस direction में देखो तो जैसे ग्राफ आपको ऊपर को जा रहा है ना जैसे जैसे मैं x की value को बढ़ता जा रहा हूँ यहाँ पर X की VALUE बढ़ रही है और मेरी Y की VALUE भी क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है तो इंक्रीजिंग फंक्शन की देफिनिशन क्या होती है Y is equal to F of X is said to be an increasing function is said to be an increasing function ठीक है इसको हम increasing function बोलेंगे जैसे जैसे हमारा X incredible increase करेगा यह जो symbol है यह increase का है जैसे जैसे मेरा x increase करेगा ठीक है वैसे वैसे मेरा y भी क्या होना चाहिए increase करना चाहिए तो यह increasing function की definition है अब कुछ बच्चे इसको opposite direction में देखने लग जाता है फिर गड़ बड़ हुई, आपको एक ही direction रखनी है जैसे मैंने observer यहां बना रखा है तो आपको हमेशा किस direction में देखना है rightward direction में, तो बहुत simple सी definition होई कि अगर हमारा graph उपर की direction में जा रहा है, तो rightward direction में देखने पर, अगर हमारा graph उपर की direction में जा रहा है, इसका क्या मतलब हुआ जैसे जैसे मेरा x increase कर रहा है मेरा y भी क्या कर रहा है, increase कर रहा है तो उस function को हम क्या बोलते है increasing function, इसका बहुत ही जादा important role है, mathematics of class 11th and 12th standard के mathematics है, उसमें बहुत जादा important role है, ठीक है, अच्छा, अब इसकी एक और definition है, जो थोड़ी सी इससे advanced है, वो आप 12th में भी पढ़ोगे ठीक है, बट अभी मैं बता देता हूँ ताकि आपको हो सकता है future में कहीं जरूत पढ़ जाए, देखो होता है कि आपने graph बना लिया इस case में आपको graph पता है, तो आपको यह देख पा रहे हो बहुत easily, कि जैसे जैसे मेरा x increase कर रहा है, मेरा y increase कर रहा है, इसलिए यह function क्या होगा, increase करेगा, और इसको हम क्या वो लेंगे, increasing function बनेंगे, बट ऐसी भी बहुत सारे equations हैं, functional equations हैं functions हैं, जिनका आप graph नहीं बना पाऊगे, तो उसके लिए भी तो आपको एक definition है, for all x belonging to domain of the function, यह भी लिख देते हैं, मतलब पूरे domain के लिए, उस पूरे domain के लिए, जैसे जैसे आपका x बढ़ रहा है, अगर y बढ़ रहा होगा जो कि आप देख पारे हैं उस graph में हैं, तो उस graph को हम क्या बोलेंगे, increasing, अब जैसे मैंने बताया है कि, कुछ cases में आप graph नहीं बना पाऊगे, तो उसमें क्या definition होती है, तो जैसे यह graph को अगर आप देखोगे, किसी भी point पे हम जो tangent निकालते हैं, जैसे यह मैंने इस point पे इस graph का tangent बनाया इस point पे मैंने यह tangent बनाया, ठीक है, इस point पर क्या बना रहे हैं, acute angle बना रहे हैं, तो कहने का क्या मतलब है, कि जो भी मेरा increasing function होगा जो भी मेरा increasing function होगा, उसकी जो tangent बनेगी, उसकी जो tangent होगी, उसके किसी भी point पे जो मेरा increasing function होगा at any point at any point x equal to a उस increasing function में, जो tangent होगा उसकी slope क्या होगी tangent has positive slope ठीक है तो उसकी condition हमारे पास आजाती है कि f-x जो होना चाहिए हमारा greater than equal to 0 होना चाहिए ठीक है equal to 0 भी हो सकता है वो बीच बीच में constant भी हो सकता है तो equal to 0 पर अभी ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है अभी बस आप यह सोचो कि अगर मेरा एक function increasing है तो वहाँ पर f-x का derivative क्या होगा greater than equal to 0 होगा तो मैं यह सब बोलता हूँ function एक statement लिख देता है function y is equal to f of x is said to be increasing said to be an increasing function increasing function on x belonging to open interval a to b if and only if f-x is greater than equal to 0 for all x belonging to open interval a to b जिसको अभी derivative का मतलब नहीं पता है बने रही है अभी मैं आपको उसका भी मतलब explain करता हूँ ठीक है अभी हम आगे explain करेंगे ठीक है तो जिसको बस अभी आप थोड़ा सा याद करने के कोशिश करो ठीक है कुछ चीज़ें आपको with time समझाती है जैसे हम chapter में आगे बढ़ेंगे तो increasing function की definition क्या होगी जैसे जैसे मेरा x बढ़ रहा है मेरा y क्या होगा बढ़ेगा ठीक है एक चीज़ यह ध्यान में रखनी है increasing function में किसी भी point पे tangent का slope हमेशा क्या रहता है है positive रहता है तो बहुत जगा हम अगर graph नहीं बना पाएंगे और हमने उसका derivative निकाला और derivative हमेशा 0 या 0 से बढ़ा आ रहा है ठीक है हमेशा 0 नहीं होना चाहिए हमेशा कुछ point पर 0 हो सकता है या 0 से बढ़ा हो तो उस graph को हम क्या बोलेंगे increasing function बोलेंगे यह definition clear होगी आप लोगको अच्छा आप next आते हैं decreasing function पे increasing में क्या हो रहा था जब हम rightward direction को देख रहे थे तो हमारा graph क्या कर रहा था उपर को बढ़ रहा था decreasing में आप सोच सकते हो common sense है कि अगर हम rightward direction में देखेंगे जिस direction में हमारा x बढ़ रहा है और अगर मेरा y कम हो रहा है तो उस function को हम क्या बोलेंगे decreasing function अगर आप देखो यहां पे कुछ point भी लेकर देखते हैं मानलो यह value 1,3 है ठीक है अगर आप यहां पर 2 पर गई यह value 1 हो गई से आप 3 पर गई value half हो गई तो हो कहा रहा है जैसे जैसे आपका x बढ़ रहा है x coordinate देख रहा है 1,2,3 x coordinate बढ़ रहा है y coordinate क्या हो रहा है 3 से 1 हो गया फिर half हो गया तो y coordinate क्या हो रहा है कम हो रहा है तो जैसे जैसे अगर आपका x बढ़ रहा है और उसके कारण y आपका कम होता जा रहा है तो उस function को हम क्या बोलते हैं decreasing function हमेशा आपको यह ध्यान रखना है किस direction में देखना है आपको हमेशा rightward direction में देखना है तो अगर graph पता है तो देख लोगे आप easily देख लोगे graph कब increasing है और graph कब decreasing है तो अगर rightward direction में graph उपर की direction में जा रहा है तो वो क्या करेगा increase करेगा अगर rightward direction में graph नीचे की direction में जा रहा है तो वो क्या करेगा decrease करेगा by default हमेशा rightward direction में देखना है जहां पर x की values बड़ गी होंगी अब ऐसा हो सकता है कि कुछ graph कुछ interval पर increase करे और कुछ interval पर decrease करे ठीक है? ऐसा भी possible है ठीक है? जैसे अगर आप y is equal to x square का example लेता हूँ यहाँ आप चोटा सा बना जेता हूँ यह y is equal to x square का example है अगर इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो हो क्या रहा है? कि कुछ part पर अगर आप minus 70 से zero में देखोगे इस पार्ट में graph की value क्या हो रही है? कम हो रही है? तो यह decrease कर रहा है अगर आप 0 से आगे देखोगे तो इसमें क्या हो रहा है? जैसे रहा है y की value बढ़ रही है तो वो क्या कर रहा है? increase कर रहा है तो ऐसा possible है कि आपका graph कुछ interval पर increase करे और कुछ interval पर decrease करे बात समझ आ गई ठीक है आगे बढ़ते हैं अच्छा इसकी एक और definition जो भी हमने बताई थी होता क्या है कि अगर graph आपका नीचे की direction में जा रहा है तो किसी point पर अगर आप tangent बनाएंगे ठीक है तो यह tangent की जो slope है, slope कैसे define करते हैं हम, यह हम सब चीज़ा आगे पढ़ने वाले हैं बस इसलिए क्योंकि अब यह definition जो है 12 में भी आएंगी दुबारा से बट questions को solve करने के लिए इनकी ज़रूरत है इसलिए मैं आपको तोड़ा सा यहां पर briefing दे रहा हूं उसके, slope जो होती है वो क्या होत negative आएगी, तो अब हम definition अगर graph नहीं बना सकते हैं तो हम definition कैसी बना रहे हैं, अब function is set to be a decreasing function on open interval a to b if and only if f dash x is less than equal to 0 for all x belonging to open interval a to b, तो अगर a to b पे हमारा function decreasing है, तो वो a to b के उपर हर point के उपर उसका जो derivative होगा, वो 0 से कम होगा, कुछ point पर वो 0 हो सकता है, ठीक है, तो दोनो definition clear हो गई, कि भई increasing की definition क्या है, जैसे ऐसे x बढ़ेगा, हमारा y क्या होगा, बढ़ना चाहिए, ये increasing की definition हो गई, और क्या definition है, calculus वाली, इसको calculus वाली definition बोलते है, calculus definition, ठीक है, तो calculus वाली definition हमारी क्या है, कि भई f dash x क्या होगा, 0 या 0 से बढ़ा रहेगा, decreasing function क्या है, जैसे ऐ अब हम increasing और decreasing function की application के पारे में देखेंगे और यह काफी important है ठीक है अच्छा पहले तो यह बताओ मुझे जैसे यह graph हमने बनाय होगा y is equal to x square का सबको बनाना आता होगा नहीं आता है तो ordered pair से आप बना सकते हो 0 पर इसकी value 0 है x को 0 put करोगे y की value 0 है 1 पर x1 पर y1 है x2 पर y4 है similarly minus 1 पर 1 है minus 2 पर 4 है ठीक है तो सबसे पहले अगर मैं आपसे पूस्ता हूँ कि यह graph कहां पर increasing है और कहां पर decreasing है तो हमारा answer क्या होगा ठीक है तो अगर मैं बोलता हूँ यह बताओ graph कहां पर increasing है तो आप देखकर बताओ right word direction में देखने है आपको by default इस direction से देखने है तो इस increase हो गया तो increasing answer क्या आजाएगा 0 से infinity क्योंकि 0 के आगे यह graph हमेशा क्या कर रहा है increase कर रहा है ठीक है आगे बढ़ते हैं decreasing कहां से कहां में होगा आप देख रहे हो negative values पर अगर आप minus infinity से इस direction में देखोगे minus infinity से 0 की direction में value क्या हो रही है कम होते जा रही है इसलिए क्या होगा minus infinity से 0 पर यह graph क्या करेगा decrease करेगा समझा गया इतना समझा गया अचा अब आते हैं जो की बहुत important चीज़े अगर मालो मैं बोलता हूँ मेरा one जो है वो two से कम है सब लोग जानते है one is less than two बहुत simple सी बात है अब मैं आपको अभी तक बताते है आ रहा था हमने previous जो inequalities वाला topic ह उसमें भी यह देखा था कि हम positive values पर scaring कर देते हैं बड़े अराम से याद है आपको positive values है तो हम scaring both sides कर सकते हैं तो अब यह बताओ जैसे one less than two है तो one ratio to the power two जो होगा और two ratio to the power two होगा कौन बढ़ा होगा two ratio to the power two बढ़ा होगा क्योंकि इसके value one है और इसके value four है ठीक है समझ साया अब एक पर negative पर देखते हैं तो negative पर मुझे यह बताओ minus two is less than minus one देखने भी समझ आता है कि minus one यहाँ पर आता है minus two की जो value है वो minus one से तो छोटी है अब इस पर अगर मैं scaring करूंगा तो क्या होगा value change हो जाएंगी आपकी four जो भी आपकी four जो है वो one से बड़ी value है ना तो इसमें क्या हो रहा है inequality change हो रही है देख रहे हो inequality change होने का मतलब है यहाँ पर क्या था जब हमने whole scaring किया तो इसके inequality का sign change हो गया minus one का whole scaring right hand side पर यह है बड़ इसा यहाँ पर नहीं हुआ ऐसा इसी लिए नहीं हुआ क्योंकि positive side में positive side में 0 के आगे जो आपका function है कौन सा function लगाया आपने इसके उपर इसके उपर आपने x square का function लगाया ना x की value की scaring करिए यहाँ पर भी आपने यहाँ पर कौन सा function लगाय है तो जो positive side है वहाँ पर आपका graph क्या है increase कर रहा है तो value को increase कराएगा value को क्या कराएगा जब आप 1 से 2 पे जाओगे या 2 से 3 पे जाओगे तो आपकी value क्या करेंगी बढ़ेंगी अगर बढ़ेंगी तो inequality आपकी change नहीं होगी बढ़ जब आप negative side में देखोगे आपकी value क्य हो रहा है तो आपकी value क्या होंगी कम होंगी value कम होंगी तो जब आप scaring करोगे तो क्या होगा value कम हो जाएगी तो inequality के sign को क्या करना पड़ेगा change करना पड़ेगा इसलिए हमारे पास एक बहुत ही important concept आ जाता है यह बहुत ही important note आ जाता है increasing functions जो होते है increasing functions does not change inequalities does not change inequalities ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी भी inequality के उपर आप increasing function लगाओगे वो inequality को change नहीं करेगा किसी भी inequality के उपर अगर आप increasing function लगाओगे वो inequality को change नहीं करेगा जबकि जो चाहे लगाओ चाहे हटा भी सकते हो लगा भी सकते हैं हम inequality के उपर हम हटा भी सकते हैं ठीक है समझे हो अब हटाने वाला जो process है वो आगे हम questions में दिखेंगे कैसे हटाते हैं तो किसी भी inequality के हैं उसमें आपने देखा न है negative जब x की values negative हैं यहां पर तो क्या हो रहा है value आपका function क्या कर रहा है decrease कर रहा है तो इसलिए वो क्या कर रहा है inequality को change कर रहा है तो decreasing function changes inequality अच्छा inequality कहने का यहां पर मतलब है sign of inequality मतलब और कुछ मतलब नहीं है क्या मतलब है कि increasing function जो होंगे उनको अगर आप लगाओगे तो inequality के sign को change नहीं करेंगे जो decreasing function होंगे वो inequality के sign को change करेंगे अभी यह इतनी important property है बहुत जादा use होती है अभी आप आगे log inequalities पढ़ोगे exponential inequalities पढ़ोगे उसमें हर जगा हर step पर इसका use होगा इसलिए आपको यहां पर बताया जा रहा है ठीक है और अभी आपको थोड़ा से यह भी समझ आ रहा होगा जिसे हम पहले inequality solve करते हैं मैंने आपको बोलता है अभी याद कर लो कि if both the sides are positive we can do scaring on both the sides but if one side is negative तो हम नहीं कर सकते अब एक चीज़ वो भी distance कर लेते हैं मालो मेरे पास लिखा हुआ है minus two से x स one यह interval है अगर मेरे को इसका scaring करना है if I want to do scaring ठीक है तो इसको कैसे करेंगे ठीक है अगर आप अब दिहान से देखोगे minus two आपका यह वाला point है ठीक है जो negative x की direction में और one आपका यह वाला point है ठीक है तो इसमे scaring करने में हम directly नहीं कर पाएंगे क्योंकि क्या है कि इस interval में minus two से zero पे आपका graph क्या है decrease कर रहा है zero से one पे हमारा graph क् increase कर रहा है अब इसकी scaring करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसको break करना पड़ेगा इसको break करते हैं तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ minus two से x से zero union 0 से 1 बताओ से लिखा हूँ कि नहीं से लिखा हूँ है break कर सकते है ना minus two से one वाली values को minus two से zero पे union zero से one पे अब आपक sharing both side करूँगा अब इस interval में मेरा graph क्या था decreasing याद रखना है इस interval मेरा graph क्या था increasing हमने अभी अभी चेक किया था तो यहां पर whole square करेंगे x square की बात कर रहे हैं यहां पर function decreasing है यहां पर function increasing है whole square करेंगे तो क्या करेंगे inequality के sign तो change करतेंगे और आपको logically समझ भी आ रहा हुगा zero भाई four जो है वो zero से तो बड़ा ही होगा na union यहां पर अगर आप करोगे तो change नहीं करना है तो zero से x square से less than one ठीक है तो अब हमें क्या करन इसका direct scaring करने पर हमें answer मिलेगा close zero four open बात समझ आ गई ठीक है तो यह बहुत important concept है कि बहुत किस तरीके से inequalities के उपर आपको function लगाना है यहां पर हमने इस inequality के उपर कौन सा function लगाया x ratio the part 2 लगाया तो यह x ratio the part 2 है sorry यहां पर x square था ना x नहीं था तो x square की values कहां से कहां आएं union 0 से 4 तो 0 included है तो 0 include हो गया और 4 पे उपन है तो इसलिए 4 पे open bracket आईगी clear हो गया सबको यह ठीक है आगे बढ़ते हैं अच्छा अब मैंने एक graph बनाया है y is equal to 1 by x अब इस पर भी inequality लगा कर थोड़ा से चेक करते हैं ठीक है बहुत ही interesting है यह तो y is equal to 1 by x का graph कैसा बनता है औ मैं कुछ points लिए हो है zero पर यह वाली value infinity को जाएगी तो इसलिए यह ऐसे graph मतलब उपर तक जाता रहता है y axis को touch करने के कोशिश करेगा जैसे आप आगे बढ़ते रहोगे y axis के infinity पे जाकर touch करने कोशिश करेगा say x को अगर आप इसमें 1 by 3 put करोगे तो y की value कितनी आ जाएगी 3 यह वाला point मिल जाएगा में ठीक है one put करोगे x को one put करोगे तो y की value one x को two put करोगे y की value half similarly negative side में ठीक है अब आप देखना अब अच्छा पहले यह बताओ यह graph decreasing है कि increasing है तो अगर मैं आप से पूस्ता हूं कि यह graph बताओ decreasing कहां कहां पर है तो अगर आप ध्यान से देखोगे इस direction को देखने है आपको तो minus infinity से zero तक देखो तो graph नीचे को जा रहा है तो इसका मतलब decrease कर रहा है ठीक है जी जिरो से infinity में देखोगे तो graph क्या होगा यह भी value कम होते जा रहे है तो decrease कर रहा है जिरो पर क्या है यह defined ही नहीं है तो इसलिए अगर हम हमसे पूछा जाएगा क कि decreasing काम पर है तो हम बोलेंगे x belongs to minus infinity से zero union zero से infinity में decreasing है मतलब जो इसका domain है उस पर यह graph हमेशा decreasing है तो आप याद रख सकते हो कि y is equal to 1 by x मतलब किसी भी inequality अगर हमें reciprocal लेना है क्योंकि reciprocal जो होता है वो decreasing function होता है वो पक्का से inequality को क्या करेगा change करेगा वो हम यहाँ पे check करेंगे अच्छा अगर मैं आपसे पूछता हूँ यह increasing काम पर है तो कहीं पर भी increasing नहीं है इसलिए हम बोलेंगे 5 पर लब no solution increasing के लिए इसका कोई भी interval नहीं है तो अब अच्छा चेक करते हैं कि inequalities पर कैसे लगेगी जैसे अगर मैं आपको बोलता हूँ 1 by 3 is less than 2 बहुती simple statement है और correct statement statement है इसके उपर reciprocal लेना है तो reciprocal होगे तो क्या होगा 1 by 3 का reciprocal क्या हो जागा 1 upon 1 by 3 और इधर reciprocal क्या आजाएगा 1 by 2 इनी quality देखो आपको change करनी पड़ेगी अगर नहीं change करोगे तो statement गलत हो जाएगी because 3 is always greater than half तो क्योंकि यह graph decreasing था इसलिए इसने इनी quality को क्या कर दिया change कर दिया ठीक है अब negative में भी check करते है negative में आप जानते है minus 2 is less than minus 1 ठीक है minus 2 x axis पर पीछे आता है अब इसका reciprocal हो अगर reciprocal होगे तो यह minus half बनेगा यहाँ पर minus 1 बनेगा तो क्या हो रहा है कौन बढ़ है minus half वाली value बढ़ी है ना ठीक है क्योंकि minus 0.50 की पास होता है ठीक है तो क्या हो र दिखते हैं इसी में इसी के लिए एक interval बना रहा हूं मैं-2 से एक से 1 अब यह interval बड़ा जबड़सा है क्योंकि इसमें क्या हो रहा है इसके बीच में 0 आ रहा है और वहां पे हमारा graph क्या हो रहा है ब्रेक हो ठीक है तो minus 2 से 1 में अगर आपको कोई बोले कि भाई इसका reciprocal ले ले रहे हो बड़े असानी से ले ले रहे हो क्योंकि आपको पता है decreasing है negative ले ले रहे हो अब minus 2 से 1 में लेके बताओ इसमें 0 आ रहा है बीच में तो क्या करेंगे ठीक है अब आपको यह पहले से ही पता होना चाहिए कि भाई question में तो हो सकता है वो आपको domain domain कुछ बताई नह लगानी है कि भाई जहां पर function not defined है वहाँ तो मैं उसको कुछ भी नहीं कर सकता हूँ उसको तो हम बात ही नहीं कर सकते है उस पॉइंट के ओपर हम बात ही नहीं कर सकते है तो हम क्या करेंगे इसको लिख देंगे minus 2 से x से 0 minus ठीक है union 0 plus से x से 1 अच्छा अब यह क्या बला है वाला उसको कुछ और बोलना पड़ेगा actually वह 0 से बहुत छोटी value होगी और वह value क्या होगी minus 0.0001 कुछ ऐसी value होगी minus में आएगे ना 0 के पीछे तो इसलिए उस value को हम कैसे denote कर रहे है 0 minus से और 0 के just आगे वाली जो value होगी उसको हम कैसे denote कर रहे है 0 plus से तो वह 0 plus actually में 0.0001 0 minus 0 के आगे जो term है उसको क्या लिख देंगे 0 plus ठीक है अब मेंको क्या करना था reciprocal लेना था आपको समझा गए 0 पे क्यों break किया 0 पे हमने इसलिए break किया है because 1 by 0 is not defined 1 by 0 is not a defined value इसलिए 0 पे break कर दिया अब तिरको reciprocal लेना है अब तु जानता है कि यह जो graph है यह क्या है decreasing है तो inequality क वो क्या करेगा चेंज करेगा तो 1 by x का reciprocal कितना आ जाएगा 1 by minus 2 1 by 0 minus अब 0 minus जो है negative value वे धियान रखना है और reciprocal की inequality हमने चेंज कर दी union इसका reciprocal लेते हैं 1 by 6 वा सॉरी 1 by x inequality चेंज करेंगे तो 1 by 0 plus यहां पर कितना जाएगा 1 by 1 reciprocal ले लिया inequality चेंज कर दी क्यों inequality चेंज कर दी because 1 by x is a decreasing function बात समझ आ गई inequality decreasing function क्या करता है inequality को change करता है और increasing के बारे में क्या बताया था increasing जो होगा वो inequality को change नहीं करेगा ठीक है जी तो 1 by x क्या आएगा अच्छा 1 by 0 minus की बात करते हैं तो 1 by 0 minus जो है वो किसके बराबर होगा 1 by 0 minus किसके बराबर होगा 1 divided by minus 0,01 तो यह वाली value हमारी minus infinity को approach करेगी और यह वाली value हमारी किसके बराबर आएगी minus half तो यह interval आ गया हमारे पास minus infinity से minus half union 1 by 0 plus किसको approach करेगा infinity को 1 by x और 1 by 1 का reciprocal कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा समझ आ गया तो overall अब हमें यह समझ आ गया है कि जो हमारा 1 by x की जो range आ रही है वो कहां से कहा रही है इसकी range आ रही है minus infinity से minus half union 1 से infinity तो समझ आ गया कैसे reciprocal लेना है तो मैंने आपको positive interval के लिए reciprocal लेने का बताया negative interval के लिए reciprocal लेने का बताया और negative positive दोनों interval के लिए लेने का बताया बस यह ध्यान रखने है जहां पे आपका function not defined होगा वहां पे उसको break करके आगे बढ़ेंगे तो अब आपको जो दो important चीजे थी वो बहुत अच्छे से clear होगी होंगी एक तो कि भाई जो increasing function होता है वो inequality को change नहीं करते हैं चाहे आप inequality पे लगाईए चाहे आप inequality से हटाईए decreasing function जो होते हैं वो inequality को change करते हैं inequality के sign को change करते हो चाहे आप inequality पे decreasing function को लगाओ चाहे आप हटा ठीक है अच्छ अब next आते हैं graph of exponential function पर ठीक है तो y is equal to a ratio to the power x को हम exponential function बोलते हैं ठीक है इस पर condition होती है a should be greater than 0 and a is not equal to 1 ठीक है एह हमेशा क्या होना चाहिए exponential function में positive होना चाहिए negative की power x को हम define नहीं करते हैं ठीक है अगर x integer होगा तब भी define करते हैं वैसे in general define नहीं करते हैं तो function के point of view से y is equal to a की power x की definition है a should be greater than 0 and a is not equal to 1 ठीक है याद रखने हैं हमेशा 1 हम इसलिए नहीं रहते हैं क्योंकि 1 की power x जो है 1 की power x को हम 1 ही मान लेते हैं तो वो एक constant function हो जाता है ठीक है तो उसको हम exponential function में consider नहीं करते हैं ठीक है तो y is equal to a raise to the power x a is greater than 0 and a is not equal to 1 अभी इसका अगर domain की बात करें तो इसका domain आता है x belongs to r और आप इसको लेक सकते हो x belongs to minus infinity से infinity open interval इसकी जो range आती है वो आती है y belongs to 0 से infinity ठीक है अब यही हम अभी graph के तुरू ठीक है चेक करेंगे और इसको validate करेंगे कि भी जो इसका domain आ रहा है वो क्या रहा है x belongs to r और जो range आ रही है वो क्या रही है 0 से infinity y belongs to 0 से infinity ठीक है अब जो exponential का graph है y is equal to a raise to the power x का graph है इसके दो case बनते है case 1 है जब a 1 से बढ़ा होगा उसका graph थोड़ा अलग है उसका nature अलग है और case 2 है जिसमें a 0 से 1 के बीच में होगा समझ गए तो y is equal to a raise to the power x के graph जो है वो दो type के बनेंगे a जब 1 से बढ़ा होगा वो अलग बनेगा a जब 0 से 1 के बीच में होगा वो अलग बनेगा अब जैसे a 1 से बढ़ा मानते हैं 2 की power x का graph अलग बनेगा 4 की power x का graph अलग बनेगा बट इन सब का nature एक जैसा होगा मलए इन सब की shape एक जैसी होगी और अगर a 0 से 1 के बीच में लेते हो जैसे half ratio the power x 1 by 3 ratio the power x 1 by 4 ratio the power x इन सब का graph भी अलग बनेगा बट इन सब का nature क्या होगा same सा होगा ठीक है तो अभी for the time being हम क्या कर रहे है a greater than 1 है तो हम 2 की power x का graph बनाते है ठीक है ordered pair से बनाएंगे तो आप already जानते हैं जैसे x1 पर इसकी value x0 पर कितनी value होगी 2 की power 0 कितना होता है 1 तो यह वाला point आगया 1 पर इसकी value कितनी आएगी x1 put करेंगे तो y की value 2 यह वाला point आगया 2 की power infinity जब मैं लेकर जाओंगा तो यह बहुत ही जादा बड़ी value हो जाएगी और infinity पर इगर आप infinity को जाएगा minus 1 पर आते हैं minus 1 पर 2 की power minus 1 कितनी value होगी half minus 2 पर minus 2 पर कितनी value होगी 2 की power minus 1 पर minus half minus 2 पर कितनी होगी minus 1 by 4 minus 3 पर minus 1 by 8 तो इन सब values को अगर आप join करोगे ठीक है अब 2 की power minus infinity जो value होती है इसको हम ऐसे लगे देता है 1 by 2 पर infinity यह होजाता है 1 by infinity को tend करता है तो 1 by infinity 0 को tend करता है मतलब यह वाली value negative कभी नहीं चाती तो यह graph आपका कुछ इस shape का बनेगा अगर आप reference इसको join करने कोशिश करेंगे तो यह इस shape का graph बनेगा ठीक है समझ आगे है तो किस का graph हो गया है y is equal to 2 raised to the power x का graph हो गया अच्छा आप इस graph को देखके domain बताने कोशिश करो आपने पहले भी एक बार सुचा हुआ है इस type के questions में domain कैसे देखते थे domain के लिए हम क्या करते है हम यह देखते हैं कि graph का x axis के long span कितना है x के किस किस value के लिए defined है तो यह जो arrow है यह minus infinity तक जा रहा है यह arrow है जो इसको infinity तक लेकर जाएगा तो इसलिए इसका domain क्या जाएगा x belongs to r आ जाएगा range देखो यह graph कभी भी 0 नहीं होगा क्योंकि जब x आपका minus infinity होगा तब इसकी y की value 0 को जाएगी अब x minus infinity होई नहीं सकता similarly x infinity भी नहीं हो सकता उसको हम बोलते हैं कि match में जो सबसे बड़ा number है वो एक infinity है तो x minus infinity भी नहीं हो सकता और x infinity भी नहीं हो सकता इसलिए जो इसकी range आ रही है वो क्या रही है y belongs to open 0 से infinity आ रही है तो domain clear हो गया x belongs to r is the domain और range जो है वो क्या हो गई open 0 से infinity हो गई ठीक है range y की value जो है वो 0 से infinity तक जा रही है अच्छा अब जो सबसे important चीज है a की power x अगर a 1 से बढ़ा है जैसे हमने 2 की power x का graph बना है आप अगर इस graph को observe करोगे इस direction में आपकी x की value बढ़ रही है और जिस जो इस direction में आप बढ़ते जा रहे हो तो y की value बढ़ती जा रही है y की value बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है y की value बढ़ रही है इसलिए यह जो function होगा जो बढ़ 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 रखे चेक करते है 1 मैंने बोला 3 2 से बढ़ा है तो इसको 2 की power में लगाओ 2 की power x तो 2 की power 3 और 2 की power 2 में कौन बढ़ा होगा 2 की power 3 2 की power 2 से बढ़ा होगा क्यूं ऐसा हो रहा है inequality change नहीं िख y न 8 is greater than 4 inequality change नहीं Q-Chain नहीं क्यों कि 2 की पावर X अगर आप क्या होता है Increasing और Increasing inequality को Change नहीं करता है तो आप इस दर से इस डारेक्शन में जाओ या इधर से इस डारेक्शन में जाओ 3 greater than 2 से उसको 2 की पावर में लगाओ इनी quality को 2 की पावर में लगाओ तो अगर मैं हटाओंगा तो क्या got to मैंने हटाया तब भी inequality हमने change नहीं करी बात समझा गई ठीक है तो अगर inequality के उपर आप increasing function लगाओगे यह हटाओगे inequality change नहीं होगी अब next case पे आते हैं y is equal to a ratio to the power x where a is between 0 and 1 ठीक है तो इसके लिए for example हम ले लेते हैं y is equal to half ratio to the power x कुछ भी ले सकते हो half ratio to the power x ले लो 1 by 3 ratio to the power x ले लो इन सब का nature एक जैसा ही बनेगा ठीक है तो x equal to 0 पर value 1 आएगी half ratio to the power 0, 1 पर value कितनी आएगी half आएगी 2 पर value कितनी आएगी 1 by 4 आएगी, 3 पर 1 by 8 आएगी कम होती जाएगी, minus 1 पर कितना आएगा 1 by 2 ratio to the power minus 1 क्या हो जाएगा, ये 2, 2 हो जाएगा ना क्योंगी 2 reciprocal में चला जाएगा ठीक है, तो half का reciprocal 2 बन जाएगा ऐसे ही, अगर मैं 1 by 2 की पार minus 2 लोंगा, तो ये 2 की पार 2 हो जाएगा और ये 4 बन जाएगा, तो half की पर minus 1 ये 2 हो जाएगा, ठीक है minus 2 पर ये 4 हो जाएगा, minus 3 पर ये 8 हो जाएगा, ठीक है, तो समझ पा रहे हो तो कैसा graph बनेगा आपका, ये graph कुछ अगर आप reference से join करोगे, तो कुछ इस nature का बनेगा ठीक है, तो half ratio to the power x का जो graph है, अगर आप अब ध्यान से देखो, इस arrow बना दिया मतलो ऐसे आगे तक चलता रहेगा ये वला graph ठीक है, तो ये जो graph है, इसको touch नहीं करेगा, ये ना इसे infinity पर जाकर touch करने कोशिश करेगा ठीक है, तो क्या बनेगा, इसका domain बढ़ रहा है, हमारा y क्या हो रहा है, कम हो रहा है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे decreasing function, और ये अभी निक्वालिटी को आपके change करेगा, ठीक है तो अब ऐसा याद रखना है, कि a ratio to the power x का अगर graph है उसमें अगर a 1 से बढ़ा है, तो वो जैसे आपने इसमें a ratio to the power x लगाया, जिसमें a half है तो inequality क्या होगी, change होगी अगर a ratio to the power x हटाओगे half की power से यह हटाओगे जैसे आप इस से चेक करो, इसमें हमने half हटाया, base में से half हटाया, तो a ratio to the power x हटा रहे है हम इस case में, तो b inequality आपकी क्या होगी, change होगी, समझाया, ठीक है अच्छा आप next आते है graph of log function, तो सबसे पहले हम log function को define करते है तो y is equal to log x with base a इसको define कैसे किया जाता है इसमें domain सबसे पहले आता है, x should be greater than 0, ठीक है, इसके domain की condition है तो domain क्या होना चाहिए, log up defined होता है, जब उसकी values जो है उसके अंदर वाली जो values होंगी वो क्या होंगी, 0 या 0 से बड़ी होंगी 0 नहीं हो सकती, 0 पर log जो होता है वो not defined होता है, तो क्या होगा domain क्या होगा, x should be greater than 0 ठीक है, अच्छा, x belonging to 0 से infinity को r positive भी लिखा जाता है आपको कुछ books में मिल जाएगा, कही बार आगे हम जब question solve करेंगे, तो r positive लिखा रहता है r positive का मतलब होता है positive real numbers, तो 0 से infinity open interval जो है, वो r positive भी है ठीक है, तो log x का domain क्या हो गया x belongs to open 0 से infinity अब इसके base के उपर क्या condition रहती है वो ही जो same exponential वाली condition थी a should be greater than 0 and a is not equal to 1, समझ गए a क्या होना चाहिए, 0 से बढ़ा होना चाहिए, और a 1 नहीं होना चाहिए अब आपके मन में ये doubt आएगा कि sir, 1 raised to the power x में तो ये चलो मान लिया कि वो constant function था यहाँ पर क्या गड़बड है अगर आप इसको देखो इस function को log x with base a को इसको हम क्या लिख सकते हैं log x with log a लिख सकते हैं मानलो हमने common base 10 के साथ इसको split कर दिया तो अब अगर यहाँ पर आप a को 1 put करोगे तो क्या गड़बड हो जाएगी y आपका बन जाएगा log x divided by log 1 और log 1 की value कितनी 0 होती थी तो यह वाली value बन जाएगी log x by 0 जो की not defined हो जाएगा इसलिए a जो होता है वो 1 नहीं हो सकता बात clear होगी तो log x की definition क्या होगी याद रखने हैं आपको log x is defined for x greater than 0 तो इसका domain हो जाता है x belongs to open 0 से infinity base के उपर भी condition है base के उपर क्या condition है a should be greater than 0 and a is not equal to 1 इसकी जो range आती है हम ग्राफ में भी देखेंगे इसकी range आती है y belongs to r मतलब y belonging to minus infinity से infinity यह इसकी range आती है तो यह log x with base a की definition हो गई ठीक है ठीक है आप क्या करते हैं log x with base a का graph बनाते है case 1 लेते हैं वही same जैसे हमने वहाँ पे भी लिया था a greater than 1 वाला ठीक है तो मैंने simplicity के लिए base को क्या मान लिया है 2 मान लिया है तो अब आप जानते हैं कि अगर x की value को मैं 2 रखूंगा पहले 1 रखते हैं x की value को 1 रखेंगे तो log 1 with base 2 क्या होगा 0 होगा x की value को 2 रखेंगे तो क्या होगा log 2 with base 2 जानते हैं आप लोग 1 होगा क्योंकि आप इसको लिख सकते हैं log 2 by 2 ठीक है अगर आप 4 रखेंगे तो क्या value आजाएगी 4 यहाँ पर अगर 4 रखेंगे तो value आएगी log 4 with base 2 तो यह बन जाएगा log of 2 raises part 2 base 2 2 आगे चला जाएगा log 2, 2, 1 होता है तो 4 पर इसकी value 2 आजाएगी ऐसे 8 पर इसकी value 3 आजाएगी अगर आप half रखेंगे x की value को तो half कॉम बोल सकते हैं 2 की पाँ minus 1 इसकी value minus 1 आएगी 1 by 4 रखेंगे minus 2 ऐसे चलता रहेगा अब इसको plot करते हैं तो x 1 पर इसकी value कितनी आ रही है 0 अब यह 1,0 से pass करेगा 2 पर इसकी value 1 आ रही है तो यह बोला point 2,1 हो गया 4 पर इसकी value 2 आ रही है तो यह बोला point यहाँ चला जाएगा 4,2 8 पर इसकी value 3 आ रही है तो यह यहाँ कहीं चला जाएगा ठीक है half पर यहाँ कहीं half आएगा not to the scale नहीं बना रहे हैं ग्राफ बट roughly आपको pattern इसका समझा जाएगा half पर इसकी value minus 1 आएगी और 1 by 4 पर इसकी value minus 2 हो जाएगी तो यह जो graph बनता है यह कुछ इस shape का बनता है ठीक है तो यह हमारा log x का graph हो गया इस graph को देखके भी अब आपको clear हो रहा होगा यह log x का graph है y is equal to log x with base 2 का graph है ठीक है और जब a greater than 1 रहता है तो उस case में इस type का ही graph बनता है तो कैसा graph है इसका अगर हम domain देखें तो कहां से कहां में है इसका domain जिरो से आगे डिफाइंड है देख रहे हो जिरो पर तो यह minus 70 को जाएगा तो जिरो से आगे डिफाइंड है इसलिए domain क्या हो गया open 0 से infinity क्योंकि यह arrow negative में minus 70 तक जाएगा यह arrow जो इतरवाल arrow यह plus infinity तक जाएगा इसलिए इसकी range हो गई y belongs to r कैसा nature है इसका increasing nature है तो यह जो graph हो गए यह again हमारे पास increasing nature का है तो increasing nature का है तो इसका मतलब क्या हो गया यह inequality को change नहीं करेगा तो log x जिसमें base 1 से बढ़ा रहता है वो increasing function होता है और वो inequality को change नहीं करता चाहिए आप उसको inequality पे लगाओ चाहिए ब inequality से हटाओ बड़ी धियान रखना है log is defined only for x greater than 0 log का कोई भी term हो उसका base 0 से बढ़ा हो या 1 के बराबर ना हो उसके base के उपर भी condition है न a greater than 0 and a is not equal to 1 यहाँ पर हमने कौन सा condition लिया हुआ है a greater than 1 ठीक है तो log अगर define करना है तो वो 0 से infinity पर defined होगा base के उपर condition है a1 से बढ़ा होगा a0 से बढ़ा होगा और a1 नहीं होगा और a1 से जब बढ़ा होगा तो graph कैसा होगा हमारा increasing होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अच्छा अब case 2 लेते हैं y is equal to log x with base a जिसमें a अब कहां से कहां के बीच में है 0 से 1 के बीच में है तो simplicity के लिए एक को half ले लिया वैसे आप 1 by 3 ले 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 1 by 4 ले ले उसके accordingly value लेके graph का nature same ही बनेगा ठीक है तो log x with base half ले लेते हैं अब आप मुझे यह बताओ इस log x with base half को मैं लिख सकता हूँ minus of log x with base 2 समझ गया होंगे आप लोग क्योंकि half को हम क्या लिख सकते हैं 2 ratio the power minus 1 तो वो जो base में हम उसको split करेंगे लिख देंगे log x by यहां पर लिख देता हूँ मैं इसको simplify करके log x with base half को मैंने लिख लिया log x divided by log of 2 ratio दिपा minus 1 यह minus को आगे भेज दिया तो minus of log x by log 2 बन जाएगा यह ठीक है तो यह बन जाएगा negative of log x with base 2 इससे calculation करने थोड़ी सी हमारे लिए असान हो जाएगी सेम वही करते हैं अब x की value को हम 1 रखेंगे तो 0 आएगा with the negative sign minus of 0 is 0 only अगर आप 2 रखेंगे तो value minus 1 आजाएगी 4 रखेंगे तो value minus 2 आजाएगी 3 रखेंगे तो value sorry 3 ने 8 रखेंगे तो x को अगर 8 रखेंगे तो value कितनी आजाएगी minus 3 आजाएगी half रखेंगे तो value फिर 1 आजाएगी क्योंकि half पर 2 की पर minus 1 होगा 1 by 4 रखेंगे तो value कितनी आ जाएगी 2 आ जाएगी समझ आ गए हैं यहां तक जो बताया अब इसको plot कर लेते हैं 1 पर कितनी value आ गए 0 तो यह 1,0 से pass करेगा 2 पर इसकी value आ गई minus 1 ठीक है 4 पर इसकी value आ गई minus 2 ऐसे 8 पर इसकी value minus 3 आ जाएगी ठीक है और फिर half पर इसकी value कितनी आ रही है 1 आ रही है तो यहां के point चला जाएगा half यहां गई होगा 1 by 4 पर इसकी value 2 आ रही है ऐसे यह बढ़ता रहेगा तो इसको अगर आप reference से sketch करेंगे तो इस graph की shape कुछ ऐसी जाएगी ठीक है तो यह इस type का graph बन जाएगा फिर वो यह अब सब चीज़ें देख लेते हैं इसकी domain क्या होगा 0 से आगे defined है तो इस graph का domain हो जाएगा x belongs to open 0 से infinity ठीक है और range क्या हो जाएगी y belongs to r क्योंकि minus 70 से infinity तक जा रहा है कैसा graph है यह graph क्या है decreasing function है decreasing हो गया जैसे से आपका x but rise direction में y की value क्या हो रही है कम हो रही है तो इस function को अगर आप inequality पे लगाओगे या हटाओगे inequality का sign change होगा ठीक है अब जो हमने graphs पढ़े है exponential and log के जो graph पढ़े है एक तो उनका domain उनकी range यह आपको हमेशा ध्यान में रखना है यह बहुत important चीज़ है ठीक है और जो चार सबसे important point है वो क्या है कि a ratio the power x अगर हम देखें तो उसमें case बने थे a greater than 1 और 0 से a से 1 में तो जब a greater than 1 था तो हमारा graph क्या था increasing function था ठीक है दोनों में एक जैसा कहने का मतलब है exponential और log में एक जैसा है base के उपर condition same है अब इसमें भी जब यह greater than 1 होगा तो क्या होगा वो increasing function ही होगा increasing था आप देख सकते हैं अभी हमने इससे पहले हमने अभी इनके graphs बनाए है अगर a 0 से 1 के बीच में रहेगा तो दोनों cases में exponential के case में और log के case में अगर base 0 से 1 के बीच में है तो दोनों decreasing function रहेंगे वो inequalities को change करेंगे अगर base 1 से बड़ा है दोनों cases में exponential में और log में ठीक है तो वो increasing function रहेंगे वो inequality को change नहीं करेंगे चलिए अब हम क्या करते हैं यह log का जो chapter है वो यहाँ पर उसकी theory खतम हो जाती है अब कुछ इस से related कुछ problem दिखते है example 1 में क्या लिखा हुआ है x raised to the power 1 plus log x is equal to 10x ठीक है इसमें log x जो है वो log x with base 10 दिया हुआ है अगर कुछ भी mention नहीं किया हुआ है और log x लिखा हुआ है तो वो base 10 के साथ रहता है और अगर ln लिखेगा तो वो log with base e के साथ रहता है ठीक है अच्छा अब इसमें यह क्या है log equation का problem हो गया क्योंकि एक equation है जिसमें log आ रहा है इसलिए किसका problem हो गया log equation का ठीक है अब इसको solve करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें सबसे पहले तो domain की condition लगानी है ऐसे problems को solve करने के लिए आपको हमेशा domain की condition लगानी है अगर आप domain नहीं निकाल पारे हो by chance domain निकालना मुश्किल हो रहा है तो जो आपका answer आएगा उसको फिर इस parent equation में satisfy करके देखना पड़ेगा समझ गए अगर आपने domain नहीं निकाला है तो जो आपका answer आएगा उसको parent equation में जरूर satisfy करके check करना है क्योंकि आपने domain नहीं निकाला है अब क्या है कि power में भी variable है जैसे यहाँ पे x की power में variable है तो हम क्या करेंगे दोनों तरफ log ले लेंगे अच्छा पहले domain लिख दू मैं तो domain क्या होगा क्योंकि x base में भी है और log के अंदर भी है तो x should be greater than 0 तो पहली condition आगी हमारे पास domain की x greater than 0 अब जो भी आपका answer आएगा उसका intersection इस condition के साथ जाएगा ठीक है तो अब दोनों तरफ हम क्या करते है log ले लेते है तो log लेंगे तो क्या बनेगा log with base 10 ले रहा हूँ है द्यान अतना है x 1 plus log x इसका log ले लिया इधर भी log लेंगे तो क्या जाएगा log of 10x ठीक है log of a ratio दिबार b क्या था ठीक है plus log x अचा log x के whole square को ऐसा भी लिखा जाता है ऐसे भी लिखते हैं इसको log square x ठीक है इसका मतलब यह सेम ही है मतलब इसका मतलब यह नहीं कि यह 2 काम बीच में आ गया तो log 2x अगर log बीच में 2x लिखा हूँ है मतलब थोड़ा सा उपर करके इसका मतलब रहता है log x ratio to power 2 only तो log x holds के plus log x is equal to log 10 हमें पता है 1 होता है ठीक है क्योंकि log with base 10 है तो log 10 with base 10 जो होता है वो 1 होता है पता है हम already ठीक है तो यह वाले log x से यह वाला log x cancel हो गया तो इससे क्या बता चल गया log x ratio to power 2 is equal to 1 आ गया log x की 2 value आ जाएंगी 1 आ जाएगा और log x की 1 value आ जाएगी minus 1 ठीक है क्योंकि base 10 है तो x की value की आ जाएगी 10 ratio to power 1 और x की value की आ जाएगी 10 ratio to power minus 1 which is 1 by 10 तो हमारे पास दोनों value आ गई 1 by 10 और 10 ठीक है अब आपको क्या करना है a और b का intersection लेना है तो a कहरा x positive होना चाहिए 1 by 10 भी positive और 10 भी positive है इसलिए इस log equation का answer हो जाएगा 1 by 10,10 तो यह हमारा इस example का log equation का answer है ठीक है आगे बढ़ते है next example देखते है under root log x with base 2 minus half is equal to log base 2 under root x ठीक है इसको solve करना है तो पहले तो domain की condition इस पर क्या domain की condition आएगी कि x should be greater than 0 क्योंकि under root x है तो उसमें वैसे तो आती है x greater than equal to 0 बट क्योंकि वो log के अंदर है तो अगर 0 हो गया तो वो not defined हो जाएगा इसलिए condition क्या है x is greater than 0 इस under root के अंदर क्या condition आएगी कि log 2 x should be greater than equal to 0 क्योंकि under root के अंदर वाली term क्या होती है greater than equal to 0 अच्छा आप देखो इसमें क्या धेहन रखना है अब log का base 2 है अब आप x की values निकालना चाहते हो यहाँ पे log x with base 2 दिया हुआ है तो log को हटाना पड़ेगा तो log को जब भी हटाते हैं तो कैसे हटाते हैं मालो log 2 x is equal to आपके पास यहाँ पर a है तो आप क्या लिखोगे x is equal to 2 ratio दिपावर है जानते हो यह base होता है और यह power होती है तो same वही करना है अब इसमें क्या करोगे x यहाँ पर और इस तरफ क्या लिख दोगे 2 ratio दिपावर 0 base की power यह लगा देनी है बढ़ आपको क्या पता है कि base इसका क्या है 1 से बढ़ है तो वो कौन सा function होगा increasing function होगा तो inequality को change नहीं करेगा यह बहुत important चीज़ है तो x greater than equal to 1 आ गया दुबारे से सुनो log x with base 2 था तो यह increasing function है log 2 हटा होगे तो क्या लिखोगे inequality को change नहीं करोगे because log 2 x is an increasing function तो वो inequality को change नहीं करेगा तो क्या हो जाएगा x is greater than equal to 2 ratio to the power 0 हो जाएगा तो x greater than equal to 1 हो जाएगा तो अब इन दोनों का intersection क्या होजएगा x is greater than equal to 1 तो यह हमारी domain की condition होगी इन दोनों के intersection से जो आ गई ठीक है अब हम इस problem को solve करते हैं तो इसमें क्या हो रहा है पहले आप लिख सकते हो under root of log 2 x minus half is equal to इसको लिख सकते हैं half of log x with base 2 ठीक है वो क्योंकि x ratio to power half है वो half आ गया जाएगा ठीक है अब मैं क्या करता हूँ log x with base 2 को हम t मान लेते हैं ठीक है आप t square भी मान सकते हो ताग यह under root हट जाए बट अभी मैं t मान रहा हूँ तो मैंने t मानना तो यह term क्या बन गई root t minus half is equal to t divided by 2 अब आप LCM ले लोगे तो आप क्यास बन जाएगा t यह two root t हो जाएगा उद जाके बन जाएगा minus two root t plus one is equal to zero अगर आप देखोगे यह root t minus one का whole square हो गया जो कि एक perfect square term है तो हमारे पास root t is equal to one आ जाएगा तो t की value हमारे पास one आ जाएगी root t हमेशा positive ही रहता है तो इसमें t की value कितने आ रही है बन आ रही है ठीक है अब हमें तो x निकालना था तो log x with base two हमारे पास one आ गया अब तो यह log two हटाएगे तो क्या हो जाएगा x is equal to two raise to the power one x is equal to two आ जाएगा ठीक है हमें क्या करना था इसका a के साइं इंटरसेक्शन लेना था तो यह क्या है बही एक्स वन या वन से बढ़ा होना चाहिए टू वन या वन से बढ़ा ही तो हमारा final answer क्या आ जाएगा इस problem का x belongs two curly bracket two यह इस problem का answer हो गया समझा गया होगा है नेक्स प्रॉब्लम देखते हैं टू रेश्टी पावर two x minus three is equal to four raise to the power xk minus three x minus one सिंपल प्रॉब्लम है इसको आप ऐसे लिख सकते हो two raise to the power two x minus three two raise to the power four goal क्या लिख सकते हो two raise to the power two तो वो इससे multiply हो जाएगा two x square minus six x minus two हो जाएगा ठीक है अब क्या करोगे क्योंकि two क्या है टू की power में इधर two x minus three है इधर two की power में यह है तो दोनों को equate करना पड़ेगा तब ही value बराबर हो पाईगी और तो कोई possible case है नहीं तो हम लिखेंगे two x square minus six six minus two this should be equal to two x minus three तो हमारे पस condition क्या बन जाएगी two x square minus eight x plus one is equal to zero एक अच्छी बात यह है कि two की power x में उसका domain क्या होता है एक्स belongs to r तो यहां पर हमें कोई domain के ऐसे च कंडिशन लगाने की ज़रूद नहीं है इसको हम बोलते है exponential equation ठीक है तो अब x की value directly आजाएंगे हमारे पास minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a ठीक है तो क्या value आजाएगी x is equal to two plus minus यह वाली value हमारे पास हो जाएगी 56 so 56 divided by 4 इसको further हम लिख सकते हैं x is equal to two plus minus अगर four को under root के inside लिखर जाएंगे तो यह बन जाएगा 56 divided by 16 तो यह बन जाएगा x is equal to two plus minus root of seven by two तो यह हमारे answer हो जाएगे तो हमारा answer हो जाएगा x belongs to two minus root of seven by two एक answer यह आजाएगा two plus root of seven by two एक answer यह आजाएगा तो इसको हम curly bracket से लिख सकते हैं ठीक है अब यह जो example है यह exponential inequality के उपर based है ठीक है तो हम ऐसे लिख सकते हैं point three ratio the power two x square minus three x plus six जो हमारे right hand side वाली term है 243 है point 00243 है तो 243 divided by 10 ratio the power five actually मैं ठीक है तो यह जो term है इसको bracket में लिख देता हूं है 243 divided by 10 ratio the power five और 243 क्या होता है 3 ratio the power five divided by 10 ratio the power five बन जाएगा तो इसको हम लिख सकते है point three ratio the power five अब अगर आप ध्यान से देखो इसका जो base है दोनों तरफ point three हो गया अब point three कहां से कहां के बीच में zero से बन के बीच में तो जब base zero से बन के बीच में होता है तो ए रिष्टी पावर एक्स का सग्राफ होता है decreasing तो अगर मैं अब ए रिष्टी पावर एक्स को हटाऊंगा तो inequality मुझे क्या करनी पड़ेगी change करनी पड़ेगी इसलिए हम इसको क्या लिख देंगे greater than 5 बस होगया solve problem तो यह क्या बन जाएगा अब 2x के air minus 3x plus 1 greater than 0 अब यह वे भी कव से आप solve करना जानते ही हो तो बन जाएगा 2x के air minus 2x minus x plus 1 greater than 0 इसको लिख सकते हैं 2x minus 1 into x minus 1 greater than 0 तो क्या answer आजाएगा x हमारा half से कम आजाएगा union x हमारा 1 से बढ़ा जाएगा ठीक है तो final answer हो जाएगा x belongs to minus 22 half union 1 to infinity open intervals तो यह इस inequality का जो exponential inequality है उसका answer हो गया ठीक है इस problem को solve करते हैं अब यह log inequality के उपर based problem है तो इसमें domain वगरा की condition आएगे because log में domain की conditions होती है तो सबसे पहले condition इस inequality को solve करने के लिए मेरे को लगानी पड़ेगी 2 minus 3x by x should be greater than 0 पता है log के अंदर वाली time हमेशा positive होनी चाहिए ठीक है तो अब यह आप negative क्योंकि यहाँ पे x का leading coefficient negative है तो वो common निकाल लेते है 3x negative common निकालके उस तरह बेजेंगे तो क्या होगा inequality का sign change हो जाएगा दो root आ रहे हैं यहाँ पर 1 आ रहे है 0 और 1 आ रहे है 2 by 3 तो क्या हो जागा plus minus plus हमें negative वाला interval उठाने है तो इस part का answer आ जाएगा x belongs to open 0 से 2 by 3 open ठीक है तो यह आपकी domain की condition होगी जिसके कारण आपका log defined होगा ठीक है अब next अगर आप इस term को देखोगे log with base 1 by 3 2 minus 3x by x है और यह greater than equal to minus 1 दिया हुआ है ठीक है अब यह जो term है log 1 by 3 अब मेरे को log हटाना है यहाँ से पहले तो न अब log 1 by 3 कैसा graph था increasing की decreasing base जब 0 से 1 है याद रखो base जब 0 से 1 है तो decreasing function base जब 1 से बड़ा है तो increasing function अब decreasing है तो इस log को हटाएंगे तो क्या लिखेंगे 2 minus 3x by x पहले इदर लिख दो 1 by 3 ratio to the power minus 1 यह हटेगा कि base की power आ जाती यह base है और यह power है तो 1 by 3 के बड़ा minus 1 आ जाएगा बट क्योंकि तो यह 3 अगर left hand side में लेका होगे तो minus 3 हो जाएगा अब यह क्या बन जाएगा 2 minus 6x by x should be less than equal to 0 अब negative उतर भीजेंगे तो क्या बन जाएगा 6x minus 2 by x should be greater than equal to 0 इन equality का sign change होगा ठीक है अब इसके root क्या क्या आ रहे है एक हमारे पास आ रहे है 0 और एक आ रहे है 2 by 6 which is 1 by 3 फिर गोई plus minus plus तो यह क्या रहे है कि भाई 0 open रहेगा 0 से पीछे रहो और 1 by 3 से आगे रहो तो इसका answer आ रहा है minus infinity से 0 union close 1 by 3 से infinity यह हमारी b condition हो गई जो log inequality को solve करके आई तो अब आपको क्या करना है A और B का intersection लेना है तो वही करते है एक number line पे दोनों को plot कर लेते हैं तो यह minus infinity यह infinity है यह कह रहा है कि 0 यहां कहीं आएगा और 1 by 3 यहां कहीं आएगा तो यह कह रहा है 0 से पीछे रहो open में और close 1 by 3 से आगे रहो ठीक है अच्छा आप वो condition क्या कह रहे थी 0 open से 2 by 3 तो 2 by 3 इसके आगे आएगा तो 0 open से 2 by 3 open जाने है दोनों का intersection लेंगे तो यह अला portion आएगा तो इस part का answer क्या हो जाएगा x belongs to close 1 by 3 से 2 by 3 open तो यह इस log inequality का answer है ठीक है समझा क्या होगा आप सब लोग को ठीक है ठीक है तो अब एक last homework problem है log of xq minus xq minus 2x base इसका x है अब इसका base variable है ठीक है is less than 3 इसको आप solve करिए try करिए अपना दिमाग लगा के इसका answer आता है open interval 2 से infinity ठीक है तो आज के लिए इतना ही thank you so much for joining in